बॉलिवीर एक्टर शुषान सिंग राजपूत के जाने के बाद शुषान से चूड़ी हर एक खबर शूशल मीटिया पर सामने है चाहिए वो शुषान का लास्ट पोस्ट हो या फिर शुषान का लास्ट टूइट या फिर शुषान की लास्ट वीडियो ऐसे में अब शुशान्त को 6 महीने पूरी हो चुके हैं कल बीते 14 दिसंबर को शुशान्त को 6 महीने हो चुके हैं और 6 महीने बाद अब शुशान्त को लेकर एक और बड़ा खुलासा हुआ है जहाँ पर शूशल मीडिया पर इस बात का दावा किया जा रहा है और बताया जो रहा है कि छे महीने बाद श्रशान सिंग राशपूत किसी और को नहीं बलकि अपनी एक्स-गर्फ्रेंड आंकिता लुखंडे के सपने में आए और सपने में श्रशान सिंग राशपूत ने आंकिता को अशारा दिया उन्होंने कहा इशारे इशारे में कि आंकिता मुझे वक्त हो चुका है छे महीने का इस दुनिया को अलविदा कही हुए लेकिन जिस तरह मेरी लड़ाई चल रही है इंसाफ के लिए लगता है मुझे इंसाफ नहीं मिलेगा मैं चाहता हूँ कि इस लड़ाई को तुम आगे भढ़ाओ और मुझे इंसाफ दिलाओ तब ही मुझे शांती मिलेगी ऐसी खबरे शोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है जहां पर इस बात को बताया जा रहा है कि अंकिता ने खुद अपने इस सपने को लेकर और शिशान सिंग राशपूत के इशारे को लेकर सभी के सामने खुलासा किया है लेकिन आपको बता दे कि जहां पर इस सपने और शिशान के इशारे को लेकर दावा किया जा रहा है तो ये खबर पूरी तरहा से जूती है क्योंकि अंकिता को ऐसा कोई सपना नहीं आया और नहीं अंकिता ने शिशान के सपने को लेकर ऐसी कोई बात की है अगर होता तो शुषान्त को लेकर ऐसी बात अंकिता जरूर शेयर करती लेकिन आपको बता दे कि शुषान्त सिंग राजपूत को दुनिया से गई हुए 6 मीने का वक्त हो चुका है और आज भी शुषान्त के इंसाफ की लड़ाई जारी है ये लड़ाई ना जाने कब खत्म होगी और कब शुषान्त को इंसाफ मिलेगा इसमें अभी देरी है नेक्स ने लाइफ सुरजनिक रिपोर्ट